नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए झारखंड के दिन भर की खबर जानते हैं।
झारखंड बोर्ड दसवीं बारहवीं रिजल्ट 23 मई को अभी से क्रैश हो गई साइट। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से दसवीं का रिजल्ट कभी भी जारी किया जा सकता है। चर्चा थी कि 20 मई को मैट्रिक का रिजल्ट जारी किया जा सकता है। ताज़ा अपडेट की माने तो jac board 23 मई को मैट्रिक और इंटर के रिजल्ट की घोषणा करेगा। हालांकि जैक के दसवीं और बारहवीं के नतीजे की तारीख और समय की अभी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। बता दें, सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के रिजल्ट जारी होने के बाद छात्रों को अब झारखंड बोर्ड के रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार jac board के अध्यक्ष अनिल कुमार महतो झारखंड बोर्ड के रिजल्ट की घोषणा करेंगे। जिन छात्रों ने इस साल झारखंड बोर्ड से मैट्रिक की परीक्षा दी है वे जैक की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। इधर झारखंड बोर्ड का रिजल्ट जारी होने की खबरों के बीच जैक की official website jac dot Jharkhand dot G O V dot in अभी से ही क्रैश हो गई। बता दें कि झारखंड बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के नतीजे जारी होने की उम्मीद के बीच जैक की आधिकारिक website jac dot Jharkhand dot G O V dot in down है। झारखंड मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना 2023 के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की तारीख 9 जून तक। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2023 का आयोजन 24 जून को होगा। वहीं प्रवेश पत्र 19 जून से डाउनलोड होगा। सातवीं कक्षा में पचपन फीसदी अंक के साथ उत्तीर्ण करने वाले छात्र लाभ लेने के लिए 20 मई से 9 जून तक फॉर्म भर सकते हैं। झारखंड अधिविद्य परिषद द्वारा इस संबंध में सूचना जारी की गई। बताया गया है कि छात्रवृत्ति के लिए छात्रों का चयन प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। जिले से अधिकतम 400 छात्रों का ही चयन किया जाएगा। चयनित प्रत्येक छात्रों को नौवीं से बारहवीं कक्षा तक बारह हजार रुपये वार्षिक छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। छात्रों को नवम, दसम व ग्यारहवीं कक्षा में साठ फीसदी अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, तभी आगामी वर्ष के लिए वे छात्रवृत्ति के योग्य माने जाएंगे। वहीं आकांक्षा में नामांकन प्राप्त करने वाले छात्रों को छात्रवृत्ति की राशि का पचास फीसदी ही दिया जाएगा। परीक्षा का आयोजन खंड एक और खंड दो में किया जाएगा। छात्रों को सवालों का जवाब ओएमआर शीट पर देना होगा। जगरनाथ महतो के निधन के बाद कैबिनेट में किसे मिलेगी जगह, चर्चा तेज। झारखंड के पूर्व शिक्षा मंत्री स्वर्गीय जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी, बेटे अखिलेश महतो उर्फ राजू महतो और भतीजे दिवाकर महतो ने शुक्रवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। सियासी परिदृश्य में यह मुलाकात अहम है। बता दें, सूचना के मुताबिक मुलाकात के दौरान मुख्यमंत्री ने कैबिनेट विस्तार पर चर्चा की और सबकी राय जानने का प्रयास किया। परिवार के सदस्यों के बीच सहमति के बाद मंत्रिमंडल के विस्तार की घोषणा हो जाएगी। मुख्यमंत्री यह जानने का प्रयास कर रहे हैं कि बेबी देवी या अखिलेश दोनों में से कैबिनेट में किसे जगह देना उचित होगा।
झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के कई जिलों में आज बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। बता दें, उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी भागों में कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्के दर्ज की बारिश होगी। वहीं 24 घंटे के दौरान अधिकतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम ज़िले के कुछ भागों में अगले एक से तीन घंटे में हल्के से मध्य दर्ज की मेघ गर्जन और वज्रपात के साथ होने की संभावना है। साथ ही ज़िले के कुछ स्थानों पर तेज हवा भी देखी जा सकती है। बता दें, राज्य में 23 मई तक कहीं कहीं गर्जन के साथ बारिश हो सकती है, वहीं वज्रपात भी हो सकता है। इस दौरान हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा रहने की संभावना है। अभी राज्य में गर्मी बढ़ी हुई है, कई जिलों का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर है। वहीं 20 मई तक तापमान 40 डिग्री के आसपास ही रहेगा। 21 मई को पलामू में लू चल सकती है, वहीं 22 को पलामू के साथ साथ उत्तरी प्रमंडल और 23 मई को इन इलाकों के साथ कोल्हान में भी लू चल सकती है। गिरिडीह के तीसरी का आधा हिस्सा ड्राई जोन। गिरिडीह जिला अंतर्गत तीसरी प्रखंड मुख्यालय स्थित तीसरी चौक से लेकर चिलगिल्ली, केनवा टांड, भुराई रोड तक के लगभग 2000 से अधिक आबादी जल संकट से जूझ रही है। उन्हें दूर दराज से साइकिल से पानी ढोना पड़ रहा है। वहीं दूसरी ओर तीसरी मुख्यालय स्थित ही उक्त गाँव में पानी की समस्या के लिए बनी हुई है। यहाँ लाखों की लागत की भव्य पानी टंकी शोभा की वस्तु बनकर रह गई। उक्त स्थानों में पानी की किल्लत सालों भर रहती है, लेकिन गर्मी में यह समस्या विकराल रूप ले लेती है। उक्त क्षेत्र के लोग जमुनिया टांड स्थित एक कुआँ से पानी लाते हैं। वहीं कुआँ एक किलोमीटर दूर है। इस क्षेत्र के लगभग दो से अढ़ाई सौ घर के लोग उसी कुआँ से पानी साइकिल से लाते हैं। पश्चिम बंगाल ने झारखंड की 600 फुट जमीन पर किया कब्जा। बोकारो ज़िले के कसमार प्रखंड स्थित सेवाती घाटी में बोकारो फॉरेस्ट डिवीजन द्वारा प्लेन टेबल सर्वे का काम शुक्रवार को पूरा हो गया। इस दौरान खुलासा हुआ है कि बंगाल फॉरेस्ट ने करीब पचासी फुट अंदर घुसकर झारखंड के हिस्से में अपना बॉर्डर लगाया है। सर्वे में यह भी स्पष्ट हुआ है कि बंगाल फॉरेस्ट ने झारखंड के हिस्से में लगभग 600 फुट अंदर तक कब्जा करने का प्रयास किया। बता दें, बोकारो फॉरेस्ट के अमीन विनय महतो ने बताया है कि करीब एक सप्ताह के प्लेन टेबल सर्वे में यह अंतर्राज्यीय सीमा के रेखांकन में सफलता मिली है। श्री महतो के अनुसार यह स्पष्ट हो गया है कि सेवाती घाटी का झरना ही झारखंड और बंगाल की अंतर्राज्यीय सीमा है और बंगाल फॉरेस्ट ने सीमा रेखा से करीब पचासी फुट अंदर झारखंड के हिस्से में बोर्ड लगवाया है। दो हजार रुपये नोट के रोक के फैसले पर व्यवसायियों की प्रक्रिया। 2000 के नोट अब नहीं चलेंगे। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने इसे चलन से बाहर करने की घोषणा कर दी है। बता दें 2000 के नए नोट 2019 से ही नहीं छप रहे थे। इससे अंदाजा तो था ही कि इसे प्रचलन से हटाया जा सकता है। एक हज़ार की जगह 2000 के नोट आने से जमाखोरी और भ्रष्टाचार बढ़ने की संभावना बनी रहती थी। 2000 के नोट प्रचलन से हटाने पर आम लोगों पर कोई खास असर नहीं होगा। व्यापारी वर्ग पर कुछ असर हो सकते हैं, लेकिन 30 सितंबर तक इसे अपने अकाउंट में जमा कर व्यवसायी राहत ले सकते हैं। उम्मीद है कि व्यवसायी वर्ग में इससे आपाधापी नहीं होगी।
सीबीआई कोर्ट ने लालू यादव के पासपोर्ट रिलीज करने का दिया आदेश। चारा घोटाला मामले में सजा याफ्ता लालू प्रसाद यादव की ओर से पासपोर्ट रिलीज करने के लिए आवेदन दिया गया था, जिस पर सीबीआई कोर्ट में शनिवार को सुनवाई हुई। याचिका पर सुनवाई के बाद अदालत ने लालू प्रसाद यादव के पासपोर्ट को रिलीज करने का आदेश दिया है। लालू यादव की ओर से दाखिल याचिका में कहा गया था कि उनके पासपोर्ट की अवधि अगस्त महीने तक है, इसलिए उनके नवीकरण के लिए पासपोर्ट उन्हें दे दिया जाए। बता दें कि जब लालू प्रसाद यादव सिंगापुर अपनी किडनी का इलाज कराने के लिए गए थे तो कोर्ट के आदेश पर उन्हें पासपोर्ट सौंपा गया था। वहां से लौटने के बाद उन्होंने हाई कोर्ट की शर्त के अनुसार अपना पासपोर्ट निचली अदालत में जमा करा दिया था। हाई कोर्ट ने जमानत देते समय यह शर्त लगाई है कि लालू प्रसाद यादव अपना पासपोर्ट निचली अदालत में जमा करेंगे। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए झारखंड में नेट की तर्ज पर अब होगी जेट। विश्वविद्यालयों में सहायक प्राध्यापक नियुक्ति के लिए पात्रता निर्धारित करने और शोध को बढ़ावा देने के लिए झारखंड में राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यूजीसी नेट की तर्ज पर झारखंड पात्रता परीक्षा जेट ली जाएगी। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने इसकी गाइडलाइन तैयार कर ली है। विभागीय मंत्री के रूप में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्वीकृति मिल गई है। झारखंड पात्रता परीक्षा प्रत्येक साल होगी। इस साल की परीक्षा नवंबर दिसंबर में कराने की तैयारी है। बता दें, झारखंड पात्रता परीक्षा के माध्यम से न केवल सहायक प्राध्यापक पद के लिए पात्रता निर्धारित की जाएगी, बल्कि मेधा सूची में ऊपर रहने वाले अभ्यर्थियों को शोध के लिए जूनियर रिसर्च फेलोशिप भी दी जाएगी। इसके तहत चार साल तक शोध के लिए प्रति माह बाईस हजार पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। यह परीक्षा झारखंड लोक सेवा आयोग के माध्यम से ली जाएगी। 18 जून को बीएससी नर्सिंग व 2 जुलाई को नर्सिंग प्रवेश परीक्षा। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने राज्य के सरकारी व गैर सरकारी संस्थानों में संचालित बीएससी नर्सिंग तथा नर्सिंग पाठ्यक्रमों में एडमिशन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा की प्रक्रिया शुरू कर दी है। संस्थानों में प्रवेश के लिए बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 18 जून और नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 2 जुलाई को होगी। दोनों प्रवेश परीक्षाओं के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुक्रवार से शुरू कर दी गई है। बता दें, दोनों परीक्षाओं के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि क्रमशः 5 जून तथा 16 जून निर्धारित की गई। बीएससी नर्सिंग बेसिक परीक्षा Ranchi, जमशेदपुर, धनबाद, dumka तथा पलामू के केंद्र पर होगी, जबकि पोस्ट बेसिक प्रवेश परीक्षा सिर्फ Ranchi में ही होगी। बाबूलाल मरांडी बोले, हमारी सरकार बनी तो संथाल में कराएंगे मिनी एनआरसी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने संथाल की डेमोग्राफी में बदलाव पर चिंता जाहिर की है। इस दौरान उन्होंने कहा है कि अगली बार भाजपा की सरकार बनी तो कम से कम संथाल में मिनी एनआरसी कराया जाएगा। संथाल की डेमोग्राफी में बदलाव चिंताजनक है। न्यायालय ने भी सरकार से इस पर सवाल पूछा है। वे शनिवार को साहेबगंज के लिए निकलने से पहले पाकुड़ परिसदन में पत्रकारों को संबोधित कर रहे थे। बता दें, बांग्लादेशी घुसपैठ पर अपनी चिंता जाहिर करते हुए कहा है कि 1990 के दशक में साहेबगंज जिला के डीसी द्वारा बड़ी संख्या में बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान की गई थी। इसका पुख्ता प्रमाण भी है। उन्होंने राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि सरकार इस ओर ध्यान नहीं दे रही है।
कोल कर्मी की मौत पर विधवा बहू को नियोजन। जेबीसीसीआई की बैठक में विधवा बहू को नियोजन देने पर सहमति बन गई है। बैठक के अनुसार बेटी का लाइव रोस्टर में भी नाम दर्ज होगा। अब मानकीकरण समिति इस पर नीति तय करेगी। बता दें कि बैठक में सदस्यों ने मांग की कि पिता की मौत के बाद बेटे की भी यदि किसी कारण से मौत हो जाती है तो उनकी पत्नी को नियोजन दिया जाए। साथ ही कर्मी को यदि बेटा नहीं है और बेटी की उम्र कम हो तो लाइव रोस्टर पर नाम दर्ज किया जाए। जब उसकी उम्र 18 साल हो जाए तो उसे नियोजन मिले। इस पर चेयरमैन ने सहमति दे दी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.